ओ टी टी पर तहलका मचाने वाली मिर्जापुर वेब सीरीज के तीसरे सीजन का फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। पूरे सीजन में मिर्जापुर में कालीन का कारोबार दिखाया गया है, जिसमें अखंडानंद त्रिपाठी उर्फ कालीन भैया भौकाल काटने नजर आ रहे हैं। फिल्मी दुनिया ही नहीं बल्कि रियल में भी मिर्जापुर में कालीन का कारोबार होता है। यहाँ पर तैयार होने वाली कालीन मुगल काल से ही विदेशों में एक्सपोर्ट की जा रही हैं। आज भी यहाँ पर बनने वाली हस्तनिर्मित कालीन व दरी अमेरिका, जापान व चीन में एक्सपोर्ट किया जा रहा है। मिर्जापुर जिले में अठारहवीं शताब्दी के बीच में कालीन का कारोबार शुरू हुआ था। माधो सिंह गांव में आकर कुछ बुनकर बसे हुए थे, जिसके बाद उन्होंने इस कला को पूरे क्षेत्र में पहुंचाया। मिर्जापुर में तैयार होने वाली हस्तनिर्मित कालीन व दरी की डिमांड तेज हुई और अद्भुत नक्काशी होने के साथ ही अलग डिजाइन होने की वजह से इसे विदेशों में एक्सपोर्ट किया जाने लगा। मिर्जापुर दरी कारपोरेट मैन्युफैक्चर एसोसिएशन के अध्यक्ष आशीष बुधिया ने बताया कि उन्नीस सौ दस में ही मिर्जापुर में बनी कालीन व दरी को विदेशों में एक्सपोर्ट किया जा रहा था। उस समय heavy O T T company Sheikh Rangtulla and Basar आदि कंपनी इसे एक्सपोर्ट करती थी।
मेरा नाम आशीष बुधिया है। मैं मिर्ज़ापुर दरी carpet मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन का अध्यक्ष भी हूँ और कालीन के व्यवसाय से पिछले चालीस पैंतालीस साल से जुड़ा हुआ हूँ। मिर्ज़ापुर में जो कालीन का बिनाई, ऊनी हस्तनिर्मित ऊनी दरी का बिनाई मुग़ल पीरियड में यहाँ से चालू हुआ था। मिर्ज़ापुर के बगल में एक माधो सिंह नामक स्थान है, वहाँ सत्रहवीं शताब्दी अठारहवीं शताब्दी के मध्य में कुछ बुनकर लोग आके बसे थे। उन्हों के उन्होंने ही इस कला को पूरे क्षेत्र में फैलाया और पिछले उन्नीस सौ दस के आसपास से मिर्ज़ापुर में कई एक्सपोर्टर थे जो यहाँ से विदेश कालीन और हस्तनिर्मित दरियों का निर्यात किया करते थे। और जैसे हिल कंपनी थी, E Hill and company, O B T, Sheikh Rahmatullah and brothers. उसके बाद आज़ादी के बाद से पूरे विश्व में मिर्ज़ापुर की कालीन और हस्तनिर्मित दरियों का निर्यात होने लगा। आज मुझे गर्व के साथ बताते हुए हर्ष हो रहा है कि हमारी पार्लियामेंट हाउस जो नया बना है उसमें भी जो कालीन बिछा है वो मिर्ज़ापुर के ही एक निर्माता के द्वारा निर्मित किया गया है। और आज आज America, Europe, Latin America, Japan, यहाँ तक कि चाइना को भी हम लोग कुछ हद तक निर्यात कर रहे हैं। और पिछले कुछ सालों से कालीन और दरी के निर्माण में वो जो तेज़ी थी वो कम हो गई है। बुनकरों की संख्या बहुत तेज़ी से घट रही है। उसका कारण ये है कि अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में मशीन मेड carpet और रग्स की डिमांड बढ़ गई है, सस्ते पड़ते हैं। हस्त निर्मित होने के नाते हम लोग का प्रोडक्ट मशीन मेड से कुछ महंगा पड़ रहा है, उससे हमारे व्यवसाय पे कुछ प्रतिकूल असर पड़ रहा है। हम लोग चाहेंगे कि इसमें सरकार के द्वारा हम लोगों को कुछ सहयोग मिले, जो ड्राबैक की और सपोर्टिंग अमाउंट हम लोग को मिलता है निर्यात करने पे, उसकी वृद्धि होनी चाहिए ताकि हम अपने उस मुनाफे को अपनी लागत में एडजस्ट कर सकें। तो उससे बुनकरों का भी पलायन रुकेगा और इस क्षेत्र की आर्थिक गतिविधियाँ मिर्जापुर की आसपास की ज़िले भदोही हो गया, बनारस हो गया, काफ़ी बढ़ेगी।